Hello students, today we are doing class 5th science chapter 4 mangoes around the ear इसमें हम पूरा food के बारे में पढ़ने वाले हैं कि food spoil कैसे होता है, food की wastage कैसे होती है हम food को spoil होने से कैसे रोक सकते हैं वो सब हम इस chapter में detail में पढ़ने वाले हैं तो let's start the chapter अभी देखिए यह बच्चे जो हैं, वो अपना lunch कर रही है तो सबसे पहले नीतु कहती है वाउ अमन's lunchbox has sweet puries, अमन के lunchbox में sweet puries है, then अमन कहता है, hey, today नीतु had brought potato सब्जी, नीतु तुम potato की सब्जी लेके आई हो, प्रीती कहती है, I have got भिंडी, मैं भिंडी लेके आई हो, तभी देखें बच्चे कितने upset हो गए है, अभी अमन कह रहा है तो अब बच्चों आप ये बताईए कि देखें ही किसी को कैसे पता लग जाता है कि उसकी सब्जी खराब हो गई है, कैसे उसे पता लगा कि lunchbox जैसे उसने open किया और जैसे उसने देखा कि तुम्हारे lunchbox में potato की सब्जी है, लेकिन वो spoil है, तुम खाना मत उसे वरना तुम पड़ जाओगी, तो उन्हें कैसे पता लगा ये चीज, क्योंकि वो bad smell कर रही थी, आपने देखा होगा कभी कोई चीज हमारी सब्जी खराब हो जाती है, तो उसकी एक अजीब सी smell हो जाती है, और उसका जो texture होता है, वो भी थोड़ा सा change हो जाता है, जो fresh सब्जी होती है उसका अलग texture लगता है, और जो बासी सब्जी हो जाती हो, तो थोड़ी से डाक डाक से लगने लग जाती है, तो इसलिए उनको पता लग गया है, कि भी तुम्हारी सब्जी खराब हो गई है, तुमें से मत खाना, आप देखिए, question answer है, discuss मे, how did Amand know that the potato सब्जी had got spoiled, तो इसक answer आप लिखेंगे, by bad smell coming, then next question है, have you ever seen some food that has got spoiled, कि आपने कभी कोई food खराब होते हुए देखा है, answer आपको मिलेगा, yes, और खराब कैसे होता है, आपको पता कैसे लगता है, कि वो food खराब है, by their bad smell, या by bad smell coming in that food, तो उससे पता लग जाएगा, कि भी वो food खराब हो चुका है, next question है, प्रीती टोल नीतु, no to eat the potato सबजी, पोटेटो कोई सबजी को मत खाना, what would happen if she had eaten it, अगर वो खा लेती, तो क्या होता उससे, तो इसका answer है, बच्चों, she would have fallen sick, वो बिमार पड़ जाती, क्योंकि आपने देखा होगा, कि कभी भी हम खराब खाना खा लेते हैं, या फि नहीं है, next है आपका right में, look in your kitchen, आप अपनी kitchen में देखिए, write down name of food items that, आपको ऐसे food items लिखने है, that can get spoiled in 2-3 days, आपके food items जो की 2-3 दिनों में खराब हो जाएगा, आपको ऐसे food items के नाम लिखने है, इसमें refrigerator का जिकर नहीं किया गया है, आप अपनी kitchen shelf पे ही जो रख सकते हैं और जो खराब नहीं होंगे, उसके हिसाब से बताया है, कि आप अपनी kitchen shelf पे 2-3 दिनों तक, अगर milk को रखते हैं, boiled rice को रखते हैं, या bread को रखते हैं, तो वो तीनों खराब हो जाएगे, उसमें आपके fungus लग जाएगी, आपके microorganism जो है, वो पैदा हो जाएगे, तो इसलि moisture create हो जाता है, और फिर जो है, वो भी थोड़ी सी, गिल-गिली टाइप होने लग जाती है, वेट हो जाती है, वो खराब हो सकती है, वन मन्त तक कौन सी चीज ऐसी होती है, जो kitchen shelf पे आप रखेंगे, और वो खराब नहीं होएगी, आपका घी है, जैसे आपका देसी घी है, या oil है, कोई भी चीज है, आप बहार रखते हैं, तो वो खराब नहीं होगा, आपका pickles हैं आपके, वो भी खराब नहीं होगे, आपके कोई grain है, जो कि उबले हुए ना हो, ये कच्चे grain, raw grains की बात करिए, अगर boiled rice होंगे, तो वो दो से तीन दिनों में खराब हो जाएंगे और अगर वो उबले हुए rice नहीं है, तो वो जो है, वो आप कितने भी दिनों तक store करके रख सकते हैं, और ये उबले हुए rice है ऐसा नहीं है, बच्चों की दो से तीन दिन तक चीज़ा चलती हैं, नहीं, ये खराब हो जाती हैं, दो से तीन दिन यहाँ पर पूछ रखा है question में that's why जो है, मैंने यहाँ पर 2-3 days लिखा है, तो अब आपको इसका answer मिल गया है, क्या के चीज़े कितने कितने time में आपके खराब हो जाती हैं, without refrigeration के आप रखते हैं तो, next है आपका look at your friends list and discuss in the class, आप अपने friend की list देखिए और discuss कीज़े class में, will your list be the same in all seasons, what would change, जो food खराब हो सकते हैं, वो सबके लिए एक जैसे ही होंगे, ऐसा तो नहीं है, किसी एक के घर में वो food एक दिन में खराब हो जाता है, दूसरे घर में वो नहीं होता है, तो यह list लगबख सबकी same मिलेगी, और अकला question है, क्या हर season के लिए, हर season में same आपका list रहेगी, कि different seasons, हमारा food जो है different seasons में different work करता है, अब आप देखेंगे कि जैसे सर्दियों में, अगर हम दूद गरम नहीं करते हैं, हमारे packets बाहर रखे हैं, तो भी वो दूद जो है, आपके 11-12 बज़े तक फटता नहीं है, लेकिन सर्दियों में तो अगर वो 2 घंटे भी बाहर रह जात है, तो इतनी ज़्यादा गरमी होती है, कि वो दूद जो है, पैकेट में ही फट जाता है, जैसी हम उसे फिर गरम करने लगते हैं, तो वो दूद फट जाता है, खराब हो जाता है, तो ये फरक है आपका, कि summers में जो है, गरमी के कारण, due to hot weather, spoiled dinner day, एक दिन में ही food खराब हो है, वो जब मिलता है, तभी microorganism पर पनप जाते हैं, इसलिए आपने देखा होगा, जब कभी भी कोई pickles डालते हैं, तो वो हमेशा ग्लास जार में डालते हैं, और उस ग्लास जार को अपने घरों में देखा होगा, जैसे मेरी मदर बनाती थी, तो वो क्या करती थी, वो ग्ला टाइप से behave करता है, due to weather conditions, next आपका question है, when food gets spoiled in your house, आपके घर में जब food खराब हो जाता है, what do you do with it, आप क्या करते हो उसे, तो आप क्या करोगे उसको, जब food खराब हो जाएगा, तो आप किसी को दे भी नहीं सकते हो, कि आप भार जाकर किसी को दे दोगे, कि मेरे घर के लि फिकना चाहिए, तो वो दोनों चीज़ों में difference है, एक तो होती है food spoilage और एक होता है food waste, food spoilage की बात यहाँ पे हो रही है, कि जो food खराब हो जाएगा, तो जो food खराब हो जाता है, उसे हमें जो है, कुडे में ही डालना पड़ेगा, लेकिन जो food हमारे घर में बच जाता है, म उसे हम food wastage बचा सकते हैं बच्चों, इसका मतलब यह नहीं है कि आपको बचा हुआ खाना ट्रेश में डालना है, वो बिलकुल भी नहीं है, आप बचा हुआ खाना जो है animals को दे सकते हैं, किसी needy person को दे सकते हैं, जो खाना आप खुद खाते हैं, लेकिन अगर को यह खाना सड़ गया है, खराब हो गया है, spoil हो गया है, तो उसको हम dustbin में डालेंगे, तो अब यहाँ पर आपको difference समझ आ गया होगा, कि एक चीज़ होती है food spoilage और एक चीज़ होती है food waste, next question है आपका बीजी returned the bread, बीजी ने bread वापस दे दी, अमन्स बीजी went to the market to buy bread, अमन की बीजी ज जैसे ही उस bread को देखा, तो बीजी ने तुरन थी वो bread वापस दे दी, shopkeeper को, look at the picture of the bread packet here, and guess why बीजी returned it, आप देखिए इस packet को देखिए, बीजी ने पैकेट क्यों return कर दिया, बच्चों यह आपको भी दिखाई दे रहा होगा, कि इसके उपर देखिए, black black से sport पड़े बीजी ने सबसे पहले जो विजवली दिख रहा है, पहले उन्होंने एक्सपायरी डेट ना देखकर, सबसे पहले विजवली जो चीज दिख रही है आपको, कि इस पे जो black black धब्बे है, इसका मतलब इस bread पे फंगस लग चुकी है, उसके बाद बीजी ने देखा कि यह bread एक्सपायर है, तो इसलिए तुरंत ही उन्होंने की bread वापस कर दी शौपकीपर को, नेक्स्ट कोईशन है, हाव डिट शी फाइंड दैटी, ब्रेड हैड गोड स्पोयल, ब्रेड जो है वो स्पोयल होगी है, बीजी को कैसे पता लगा, बीजी ने जब वो black स्पोर्ट उस पर देखें, तो इसका अंसर आएगा, she find that the bread had got spoiled by seeing the black spots in it, उसके उपर जब उन्होंने black spots देखें, तो उन्हें पता लग गया, कि ये जो है, ब्रेड खराब हो चुकी है, इस पर फंगस लग चुकी है, आपका वो कह रहे है, find out, look carefully at 2-3 packets of food item, मैं 2-3 packet ले आई हूँ, देख अधी भी है या नहीं है, तो सबसे पहले इसकी इंग्रीडेंट देखेंगे, इंग्रीडेंट देखने के बाद इसकी जो है, हमें expiry date और manufacturing date चेक करनी है, then उसके बाद हम इसका weight देखेंगे, और इसका price देखेंगे, तो सब में हमें यही देखना है, expiry date ज़रूरी है 2024 April है, और आप देखेंगे, इसकी expiry date जो है, छोटी है, shelf life छोटी है, किसी की shelf life बहुत लंबी है, और जो जितनी healthy चीज होगी, उसकी shelf life उतनी ही कम होती है, यह देखेंगे, इसकी 6 month है shelf life, और इसकी ingredients जो है, बिलकुल healthy है, तो आपको इससे क्या समझाया, हम सबसे पहले जो लेने का, तो सबसे पहले हम उसकी ingredients check करेंगे, उसकी nutritional values देखेंगे, उसकी expiry date देखेंगे, packaging date देखेंगे, weight देखेंगे, और उसका MRP देखेंगे, कि कितने रुपे की वो हमें पड़ेगी, तो इसमें आपका answer आएगा बचों, कि package में आप क्या देखेंगे, उसकी expiry date, manufacturing date ingredients, weight and price, next question आपका ये पूछा गया है, when you buy anything from the market, what do you look for on the packet, ये same चीजी आएगी, आप ये सब चीज देखते हैं उसके, then next आपका experiment है, how does food get spoiled, food खराब कैसे होता है, the whole class can do this experiment together, एक साथ उने ये experiment करना है, take a piece of bread or roti, bread here roti का piece लेना है, sprinkle a few drop of water on it, उसके छोड़े से छीटे डा पानी के, और उसे एक बॉक्स में बंद करके रख देना है, जब आप उस बॉक्स को बंद करेंगे, और next day खोलेंगे, तो आपको उसकी जो है, क्या क्या चेंजे उसमें आए है, वो नोट डाउन करने है, इस टेबल के अंदर, ये टेबल सब बचे बनाएंगे, और फिर व तो बिलकुल क्लियर दिखाईगा धिगी, color जो होगा, उसका बिलकुल बाउनी शगर-अडैली है तो brown會, white प्रेडली होगा, ऑसके बाद निए हैं तो निए होड़何 कईसे and the green, जो फोर्थे-थ में दान तो जो होगा, उसमें टोड़ किसी moist field हो हो जाएगी, फिर उसके बा गिल गिली लगने लगेगी, smell उसमें से बहुत गंदी smell आनी start हो जाएगी, उसमें greenish color के spot काफी सारे बन जाएगे, जब आप 6 दे, मतलब एक हफते बार देखते हैं, तो उसमें क्या होगा, पूरी तरह से गल चुकी होगी, एकदम रोट हो चुकी होगी, spoil हो चुकी होगी, उसमें पूरे जो है, greenish spot जो है, वो कैसे turn हो जाएगे, वो color से बन जाएगे आपके blackish spot, black हो जाएगी वो और बहुत गंदी smell आएगी उसमें, तो ये आपकी observation होगी इसमें, find out the reason for these changes, ये reason किसलिए होए इसमें, from where did the fungus come on the bread, ब्रेड कहां से आई, देखिए ये reason जो है बच जो है, ऐसे environment में ही, जो है, fungus grow करती है, तो आपने जैसे उस पर bread पे छीटे लगा दिये, या फिर घर में आप कहेंगे, हम तो छीटे नहीं लगाते हैं, फिर भी घर में पड़ी-पड़ी bread कैसे खराब हो जाती है, क्योंकि क्या होता है, उस bread के अंदर कहीं ना कहीं, जो है and moist environment, then fungus grow in the bread, different kind of food items spoil due to different reasons, some food spoil soon, कुछ food जो है, बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं, कुछ food जो है, लंबे टाइम तक रहते हैं, list some seasons and condition in which food spoil quickly, ऐसे list बनाईए कि season wise और condition क्या क्या हो उनकी, जिससे की food spoil जल्दी से हो जाता है, तो इसमें बच्चों देखिए, आपको दूद बना के रखते हैं, पापड बना के रखते हैं, वो आपके जल्दी से खराब नहीं होंगे, और आपका season जो है, summer season में आपके चीज़ें जल्दी खराब नहीं होंगी, वो लंबे टाइम तक चलेंगे, और आपको आम जैसे पूरे साल के लिए अगर प्रिजर्व करके रखन जैसि ये फिश है, जैसे हैं, जैसे पाके रखते हैं, जैसे स्टोर करके रख सकते हैं,ापको जो है तॉरिष ये दिखते हैं, अपको जिए जैसी के बन च्रिज़ें शुकान, सुखा तूराइन को पैंकर इस Св 알았어-iend messed, इस सुखा नवर्ध ये जांड में टीया जााजाते है देन उसके बाद आपके आते हैं dry fruits जो कि आप dry करके उनको बिल्कुल अच्छी तरह से consume कर सकते हैं full year के लिए यूज़ कर सकते हैं और ये जो हैं आपकी health point of view से भी बहुत अच्छे होते हैं नर्स इने आप dry करके fruits को रख सकते हैं इने को हम dry fruits बोलते हैं नेक्स आता है बच्चों आपका pickle pickle जो है वो हम store करके रख सकते हैं क्योंकि कईयों को मतलब एक fruit या एक vegetable सित्ती पसंद होती हैं कि वो उनको पूरे साल तक खाना चाते हैं बॉयल करने के बाद तो इस cancer आएगा बॉयल इट कुक्ट राइस मतलब पके हुए राइस को हम ठीक कैसे रख सकते हैं पहले उसे बाउल में डालेंगे and keep the bowl in a container with some water फिर उस बाउल को जो है ऐसी जगहा पर रख देंगे जो मतलब किसी ऐसे container में रख देंगे जहां पर नीचे थोड़ा सा पानी होगा उसमें वो cooked rice का बाउल आप रख देंगे ताकि उसे वो refrigerator वाली थोड़ी सी environment मिल जाए then green coriander धनिया धनिया को आप कैसे कर सकते हैं ठीक रख सकते हैं एक से दो दिनों तक wrap in a damp cloth उसको थोड़े से सीले सीले से कपड़े में लपेट के रख देंगे then onion और garlic को आप कैसे रख सकते हैं उन्हें एकदम सूखे और dry place पे आप रखेंगे तो वो एक दो दिन तक खराब नहीं होगे even onion और garlic अगर आप सूखे ऐसी basket में रखते हैं तो फिर वो हफते तक भी आपके खराब नहीं होते हैं after that है summer treat मेंविदी तंद्रा मेंविदी तंद्रा क्या होता है बचों उसे आम पापड बोला जाता है चिटी बाबू एंड चीना बाबू जो है वो अंधर प्रदेश के एत्रिय पूरम टाउन में रहते हैं तो दोनों भाई जो है summer holidays में बहुत सारे mango garden में प्ले करते हैं वेंदी trees are full of fruits जब पूरे पक जाते हैं वो उन fruits को खाते हैं और उन पे जो है unripe fruits को जो है salt और chili powder लगा के भी खाते हैं और उनकी मदर जो है घर पर क्या करती है अन्राइप mango को अलग तरह से यूज करती है जैसे की mango pickle लगाती है आपने देखा होगा बच्चों जो कच्चा आम होता है अगर उसे काट के जो है वो बिल्कुल खटा-खटा होता है अगर उस पर जो है आप थोड़ा सा chili powder और नमक लगा खाते कई जगा तो यह sale भी किया जाता है बहार जो है इसको vendors जो है sale भी करते हैं तो यह चटपटा सा बहुत अच्छा लगता है घर पर जो है उनकी मदर क्या करती है अन्राइट मैंगोज जो होते है उसका डिफरेंट टाइप में यूज करती है जैसे कि उनके पिकल डाल देती है, मतलब अचार डाल देती है जो कि पूरे सीजन तक चलता है ताकि वो पूरे सीजन तक मैंगो खा सके एक दिन चिनु बाब उन्हे अपने ममा से पूछा कि हमारे पास तो बहुत सारे मैंगो हய। आप आम पापड क्यों नहीं बनाते हो तो उनके फादर ने कहा ठीक है हम आम पापड बनाएंगे बट इस जो हब चिल्डरन अपने अपस बारगा होगा हों तो यह सब चीज़ें आपको चाहिए होती है आम पापड बनाने के लिए अब बच्चे देखो पिक्चर के थू आप सीखिए वह पहले तो जूल रहे हैं खेल रहे हैं फिर उसके बाद वह अपने पापा के साथ मैट लेके आ रहे हैं और कैसरियना ट्री की जो है पोल्स लेके आ रहे हैं स्ट्रिंग लेके आ रहे हैं कोकोनट हसका फिर उसके बाद जो है उन्होंने आम निकाले और आम को जो है उनका पल्प तियार किया पल्प तियार करने के बाद दोनों बच्चों की मदर ने उस मैट के ऊपर वह पूरा पल अमा ने अब एक प्लेस रून लिया अपने बैक्यार्ड में जहां पर जो है अच्छी तर आती है जो सनी प्लेस है उनके घर का तो बच्चों ने जो है वहाँ पर पोल्स बान दिये है जो वो ट्रीज के पोल्स लेके आये थे एक हाइट पर पर्टिकुलर हाइट पे और वही ताकि उसका जितना भी फाइबर था वो रिमूव हो जाए फिर उसके बाद एक्वल क्वांटिटी ओफ गुड और चूगर एड कर दी है उसमें एड करने के बाद जो है उसका जो मतलब बना था पल्प वो उसको स्प्रेड कर दिया है पूरी अच्छी तरह से मैट के ऊपर और स्प्रेड करने के बाद उसको संड्राई होने के लिए वहाँ पर छोड़ दिया है धीरे धीरे उसी जो है प्रोसेस को रिपीट करेंगे और उसके उपर जो है सूखने के लिए एक कपड़ा डाल देते हैं वो ताकि उसके अंदर डस ना आए जैसे कि साडी डाल दी है या पर इसमें जो बताया गया है कि they cover the mat with a clean sadi to avoid any dust, फिर उन्होंने क्या है, जब वो थोड़ा सा सूख गया था, ताकि वो गिल गिले के उपर pulp के उपर, अगर sadi लगेगी तो फिर वो बचो खराब हो जाएगा, तो इसलिए जब वो evening हो गई थी, जब वो sun dry हो गई थी वो layer उसके बाद उसके उपर sadi डाल दी गई है, then उसके बाद next day दुबारा से वो ही pulp बनाते हैं, और फिर उसके उपर एक layer roll लगा देते हैं, जब तक वो 4 cm थिक नहीं हो जाती, daily यही process repeat होता है, जैसे ही वो उनकी proper layer बन जाती है, तो उसके बाद उसे उतार लिया जाता है, और फिर उसे कट करके pieces में उसे खाया जाता है, तो आब वो कह रहे हैं, right में क्या है, why was sugar jaggery mixed into the mango pulp and dried in the sun, देखे, sugar और jaggery जो है mango pulp में क्यो डाले जाती है, बच्चों जो sugar और jaggery मतला मीठा जो होता है, वो microorganism की growth नहीं होने देता है, प्रिवेंट करता है उनकी growth को, तो इसलिए में मैंगो की safety के लिए उसको preserve करने के लिए यहाँ पे sugar and jaggery डाला गया था, देन उसके बाद, next है dried in sun, उसको sun में सुखाने का क्या फायदा होता है, सन में सुखाने का भी यही फायदा होता है, बच्चों कि उसके अंदर जितना भी गीलापन होता है, वो dry हो जाता है, और dry जल्दी से खराब नहीं होती है, next है आपका, why did अपा first choose the most ripe mango to be used for making the memidi tendra, memidi tendra बनाने के लिए, अपाने मतलब उनके फादर ने जो है ripe mango ही क्यों choose किया, क्योंकि बच्चों देखिए, ripe mango जो होते है, वो juicy होते है, और उनमें fiber कम होता है, तो इसके लिए pulp ज्यादा चाहिए और fiber कम चाहिए, क्योंकि उन्होंने fiber निकालने के लिए उसे च्छाना था, और जो आपका कच्चा mango होता है, वो less juicy होता है, उसके अंदर juice नहीं होता है, वो hard होता है, then उसके बाद ये किस चीज में use होता है, जो ripe mango होता है, उससे हम milkshake बना सकते है, आम पापड बना सकते है और जो आपका unripe mango होता है, उससे हम pickles बना सकते है, चटनीज बना सकते है, तो ये चीजें इसमें difference है, तो इसलिए उनके फादर ने ripe mango चूज किये, क्योंकि उन्हें juicy चाहिए था, और less fibrous चाहिए था, then next है, how did the brothers make mehidi tandra, write down step by step what they did for this, तो step by step ये है, सबसे पहले उन्हों पोर कर दिया, spread कर दिया, then उसे sun dry होने के लिए रख दिया, और उसे एक thin layer, thin cloth से, मतलब चाहिए वो साड़ी है, चाहिए कोई पतला cloth है, उससे ढख दिया, ताकि वो dust उस पे नाए, everyday layer add करते गए, जब तक की 4 cm की वो thickness हो गई उसकी, फिर उसके बाद after a month कह सकते हैं, आप after 4 weeks, जैसा की book में आपका लिखा हुआ है, कि for the next 4 week, they hoped it not rain, मतलब की next 4 week तक वो ऐसे ही add करते रहे, और जब उसकी thick layer बन गई, तो मैमीधी तंत्रा आपका ready हो गया, तो यह इसके steps है, what things are made in your home from ripe and unripe mango, ripe mango से और unripe mango से आपके घर में क्या क्या चीज़े बनती है, तो यह मै next आपका है, make a list of all the different types of pickle that you know about and share with your friend, आप किन किन तरह की pickle के बारे में जानते है, आप उनके एक list बनाइए, देखिए, आम का अचार बनता है, नीमू का बनता है, mixed pickle बनता है, जैसे carrot है, मूली है, आपकी गोबी है, सब चीज़ों का अचार बनता है, made by और यह चीज़ों का अचार बनता है, next है, find out and discuss, is there any kind of pickle made in your house, आपके घर में किसी तरह का अचार बनता है, what kind of pickle it is, वो किस चीज़ों का अचार है, who makes it, कौन बनाता है, from whom, मतलब यह बनाता है आपके घर में अचार, उन्होंने कहां से सीखा, तो इसका answer है, यह mango, lemon, mixed pickle, यह सब बनते हैं हमारे घर में, made by my mother, मेरी मदर बनाती है, she learnt it from my grandmother, और मेरी grandmother से उन्होंने यह recipe सीखी है, next है आपका, आप यह कह रहे हैं कि pickle बनाने के लिए आपको क्या क्या चीज़ों होती है, how is the pickle made, pickle बनता कैसे है, find out the recipe and write, उसकी recipe बताइए और उसको लिखिए, तो यह आपकी recipe है, बच्चों आप कच्चे आम को तोड़ेंगे, और फिर उसके बाद जो है, मतलब इसमें बोल रखा है, mature और green, मतलब बिल्कुल छोटे आम को नहीं तोड़ना है, उसको थोड़ा सा size में बड़ा हो, और green आम, green मतलब unripe हो वो mango, then उसके बाद उसे अच्छी तरह से दोएंगे, उसे peel क इसे哦- चूटी-चूटी-चूटी slice कर देंगे, जितने size की आपको चाहिए, जैसे आप अचार डालते हैं, यह slice जो है, एक जार के अंदर डाल देंगे, और उसके उपर salt, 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 डाल देंगे, और oil mix कर देंगे, फिर उसके बाद उसके अंदर fillings डालेंगे, फिलिंग को उन जो की sterilized bottle होगी आपकी जो अच्छी तरह से sun-dried होगी जिसके अंदर moisture 0% होगा फिर उसके बाद सारे species वगएरा उसके अंदर add करने के बाद उसको shake करते रहेंगे आप पहले उसे थोड़े दिन तक दूप में रखेंगे और उसे shake करते रहेंगे अच्छी तरह से ताकि वो सारी चीजे उसके अंदर अच्छी तरह से mix-up हो जाएं फिर उसके बाद जो है उसे seal बंद करके और उसे एक particular temperature पे store कर देंगे फिर आप देख पेञी पापड करते हैं पूरा तरीका आपको बटा दिया है सुरी पापड कैसे बनता है आपके घर में पापड जो है उसको किस-किस चीज के होते हैं जैसे mungg dal के होते है उडद दाल के मुटाणी तो सबसे पहले मुटाल या उडद दाल है उनको अच्छी तरह दोया जा अगर ज्यादा मतलब बनाने मसालेदार बनाने है तो ज्यादा स्पाइस डलते हैं नहीं तो सॉल्ट तो 100% डलता है फिर उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया जाता है मिक्स करने के बाद उन्हें मिक्स कर लिया जाता है मिक्स करने के बाद cover it with a moist cloth उन्हें एक थोड़े से गीले गीले कपड़े के साथ जो है cover कर दिया जाता है जैसे हम धूप में किसी चीज पहले कुछ नीचे बिछाते हैं उसके उपर वो mixture डालते है और फिर उसको जो है एक स चटनी कैसे बनाई जाती है जादतर हमारे घर में में जो है mint और coriander की चटनी बनती है धनीय की और पदीने की उसको कैसे किया जाता है spices और सौल्ट्स एड़ करके फिर उसे ग्राइंड कर लिया जाता है बढ़ियां भी आपकी ऐसे ही बनती है और सोस भी आपकी ऐसे ही बनती जो कि बिलकुल सूखी होती है, जैसे एक पीकल की होती है, वैसी बोटल में बंद करके रखा जाता है, प्रिजर्व करके रखा जाता है, तो ऐसे बनती है आपकी सारी चीज़ें, देन है उसके बाद आपका कोशन, it is a two days journey by train from Pune to Kolkata, Kolkata से Pune जाना है आपको और दो दिनो की eat first, कौन सा food आप पहले खाओगे, देखिए, हम कभी भी travel करते हैं, तो हम कुछ ना कुछ आपने साथ घर की बनी हुई ऐसी चीज़ें भी ले जाते हैं, जो कि आपकी एक दो दिन तक नहीं चल सकती है, आप सिंगल डे में उसे कंजूम करना होता है, जैसे कि आप पूरी चीज बना के ले गया, और पैक्ड में जैसे आपके स्नेक्स हो गए हैं, पापड हो गए हैं, आपके बनाना चिप्स हैं, ड्राइ फ्रूट्स हैं, ऐसी चीज़ें आप ले जाएंगे, वो आपके काफी टाम तक चल सकती हैं अपने ट्रिप की जर्नी में, तो ये आपका थ अगर कहीं पर बार बार मैं आपको बता रही हूं कि किसी भी माइक्रो ओर्गिनिजम को ग्रो करने के लिए एक मॉइस्ट हुमिड कंडिशन चाहिए होती है, अगर आप वहाँ पर बिल्कुल ड्राइ उसका एट्मोस्पेर रखेंगे, मतलब बोटल को बिल्कुल सुखा द यर, वी मेट डिफर्ट घिंक्स जैसे की पीडल अमपट चतनी चिकी लिए विच वी मेक डिफर्ट फैंड थेंक्स तो एट्व एट्रू अप जैसे यह चीजे हैं यह यह आम की बनी हुई है, बहुत सारी चीजे ऐसी होती हैं जिनको हम और बनाके रख सकते हैं, जोकि हम एक प्रचस इसेटां समय काट लिगन के विए निकांट को्छ क yell में जासने सल के पीर स्वाइअ है अगर आपको इसमें अपका शेप्डर सेटा करने घुरा मिला के आया है तो you can ask me in comment section